अबने चल्ड नावलेश का है और मैं हूं आपका दोस्तों बते और जैसा कि आप सभी जानते हैं कि हमारी MPPSC की क्लासेश चलिए और इस क्लासेश में हम MPPSC दूतरे से पढ़ एक जिसमें MPPSC पढ़ दूसरा जिसमें हम पराने कॉश्चन को कर रहे हैं तुससे पहले हम 170 कॉश्चन कर चके और आज के डेट में हम कुछ आगे कॉश्चन को करने वाले हैं तो चलिए यह सुरू करते हैं बिना टाइम वेस्ट के वे तो हमारा आज करें मंदिध्पूर में मंदिध्ध्रदेश का सबदाइस का जाता जाता है तो चैनल पर हर एक गजाम के लिए फ्री कोर्षय आफेलबल है तो आप प्लीज यह ऐदि तो लाइक सब्सक्राइब और करके जरूर रखें ताकि आने वाले वीडियो के नोडिफिकिशन आपको आसानी समिलते रहें कॉशन नमबर 173 के हम बात करते हैं तो मद्य बदेश के किस फसल का सबसादे का उत्पादन होता है तो मद्य बदेश में जो है वो सुयाबीन फसल का उत्पादन सबसे ज़्यादा होता है जियां दोस्तों लगबग पूरे देश में जितना भी सुयाबीन होता है उसका 80% एक्जेक्ट फिगरे कि हम बात के हैं मत्य स्थेट एन भी आसथा ऑसी पता है уже bea मत्य engage जाता है सुझाता है। से iqo consum पता होना चाहिए। मत्य से सब्सक्राइबीवत पता हो工 है режим मत्य touching ऑपता है कि सब्सक्राइब हो सब्सक्राइबीवावर मत्य कोशण ही love परसेंट जो सुयबीन है वो मद्यपदेश से ही आता है आगे बढ़ते हम अपने अगले कॉशन की तरफ हमारा अगला कॉशन है 175 कोशन की देश में मद्यपदेश में निमन खनी जो में सबसे बड़ा उत पादक किसका है तो जो मद्यपदेश में सबसे बड़ा उत पादक जो हम और ही रा का है कोहिनूर हीरा है मद्ध पदेश में जो पन्ना है पन्ना की ख़दानों से ही निकला है और सबसे पहले गॉालियर के राजा के पास रहा भी था यदि आप हिस्ट्री में पढ़ेंगे तो पता चले लगा आपको चले हम आगे बढ़ते हैं और कॉशन नमर 176 के हम डिसकूस करते हैं मद्ध पदेश की ग्यारवी पंचवर्स यह उजना में निम्नमे से किस चेतर में सरवद एक आवंटन किया गया था तो ग्यारवी जो पंचवर्स यह उजना थी उसमें सबसे अधिक जो आवंटन किया था वो सिचाय में किया गया था यह पर आवंटन से मतलब यह है कि जो पंचवर्स यह उजना है उसमें जो भी वजट अलोकेट किया जातों उस वजट का मुखे रूप से जाड़ातार जो भाग होता है वो किसको दिया जाएगा सिचाय को दिया जाता है चीक है दोस्तों तो जराम इसको डिटेलिंग कर लेते हैं आपर कि सिचाई तथा बाइड नेंतर के लिए जो ग्यारवी पंचवर सी उजना थी उसमें बहतर अरब साथ करोड संतान लाग रुपए रखे गए थे और ग्यारवी में की बात करें तो ग्यारवन अरब दो करोड एक साथ हजार रुपए है ठीक है दोस्तों चलिए हम आगे बढ़ते हैं और अगले कॉशन को डिस्कास करते हैं हमारे हमारे अगला कॉशन है निमलिकत में से किस इस्तान पर विदो दत्पाद नेतू पांसो मेगा वाट की एकाई जो है वो इस्थापित की गए तो इसका अंसर वीर सिंख पूर है यहाँ पर पांसो मेगा वाट की एक इकाय इस्तापित करी गई थी अंगले कॉशन की तरफ चलते हैं अगला कॉशन है निमलिकत में से किस जिले का विद आपाद सबसे प्रती कूल है एडवार्स है सबसे कम है तो जहां दोस्तों जो्यांगया से है वहाँ पर लिंग अनुपात सबसे कम है और जो बाला घाट है वहाँ पर लिंग अनुपात सबसे जादा है जो की 1021 के लगबाग है तो बाला घाट में लिंग अनुपात सबसे जादे के और मुरहना में लिंग अनुपात जो है वो सबसे काम है जो की कितना है 822 है जी आँ दोस्तों मुरहना में 822 है तो आपके याद रखना होगा बाला घाट में सर्वा देखे और मुरहना में सबसे काम है और ये आकड़ी जो है वो 2011 की जनगर्णा पर आदारेता पूर्ण रूप से आगे बढ़ता हमारे अगले कौशन की दरब हमारा अगला कौशन है निमले कितमे से किस जिले में साक्षरता दर है वो सर्वा देखे तो इसका सही आंसर है जबल पूर ये दोस्तों एक्शन में 2008 का ये कौशन है अब देखे आप इन कौशन को पढ़ते से मैं आपको एक के एक्शाम में आना है तो 2020 के MPPSC के पहले जो भी जन्गरना हुई है वो 2011 की जन्गरना हुई है और 2011 की जन्गरना के आधारत फैक्ट यहां पर पूछे जाएंगे तो यदि ये कौशन इस बार एक्शाम में आता है कि किस जिले में साक्षरता दर सरवधेक है तो आप क्या बाद आता है पुरसों की साक्षरता दर सबसादिक कहा है तो ये भी जबलपूर में है और यदि पूछा जाए महिलाओं की साक्षरता दर सबसादिक कहा है तो ये भुपाल में है 2011 की जन्गरना के अनुसारी आंकड़े है ओवरॉल जबलपूर पुरसों की जबलपूर और महिलाओं की भौपाल में हैं तो ये चीज़ें आपको याद रखनी चाहिए आगे बढ़ते हम अगले कॉशन की तब कि मदेपदेश में कितने जिले NRIG की अंतरगत सामिल किये गए हैं तो मदेपदेश में सभी जिलों को NRIG की अंतरगत किया गया था और यहां पर ये मद्वदेश के ही नहीं देश के सभी जिलों में लागू है और इसकी अनुसार प्रतेग गाउं में प्रतेग हाउस होल्ड में प्रतेग किसी एक व्यक्ति को कम से कम सौधनों का रोजगार गारेंटीड रूप से दिया जाता है चलिए निमले कितमे से कौn सा सहर है जो जी एन अ यू आर एम में सामल नहीं है तो यहां पर हम बात करें यह जो चारों सहर उपसंन दिये गए हैं यह चारों के चारों सामल हैं चलिए आगे बढरते हम 183 वा कॉस्चन जो है भोपाल गैस तरासदी के दोरान जो गैस निकली थे वाई कौन सी थी तो ये काफी कॉमन सा कॉस्चन है भोपाल गैस तरासदी के दोरान जो गैस निकली थी वो थी मिथाइल आसोसाइनेट जो यहां दोस्तों मिथायल आइसोसाइनिट जो थी इस गैस का रिसाव गवा था और यह जो घटना हुई थी यह दुकत घटना 33 दिसंबर 1984 की रात में हुई थी ठीक है दोस्तों और यह यूनिन कारबाइट के प्लांट में हुई थी तो यह तीनों चीज़ां आपको याद रखनी चाहिए फैर यह काफी कॉमन कॉशन है तो इसके आने की संभावना काफी कम है है चली आगे बढ़ते हैं 158 काफेए कॉशन के अब बात करते हैं कि मद्भध फदेश में न्यूख पर का खाना कहा पर इस्तित है तो मत्भध पतैं किरन्त का जो कार किना है वो नेपा नकर में स्तित है और देवास के हम बात करें तो देवास में हमारे करेंसी प्रिंटिंग प्रेस का कार खाना है तो यह दौने चीज़ा आपको याद रखने चाहिए यहां पर लिखी भी है मैंने और यह इंटर पेपर मील अमलाई जो अनुपर में है यह प्रेस नियूस प्रिंट कार खाना है बैंक नोट प्रेस देवास में और सिक्यूरिटी पेपर मिल जो है वो होसंगवाद में तीनों काफी जाद इंपॉर्टन प्लेसे आपको याद रखने चाहिए आगे बढ़ते हम कि साची का स्थूब समराटसोक ने बनवाया था यह बाद धर्म से संबन्दित एक इस्थान है और यह मद्यपदेश का एक वर्ल्ड हैरिटेज है यूनेस्को विस्वधरोहर का इस्थान है और भारत में कुल तीन ऐसे इस्थान है जो की यूनेस्को वर्ल हरिटेज साइड है विस्व दरोवर की सूचियां में सामल है ये तीन जगह है चतरपुर जिले का खजराहू सांची और तीसरा है भीम बैठिका की गुपाय जो की रैसें जिले में है और इसके इलावा मद्य पदेश का नौ निर्मिट जिला है जो निवारी इस जिले की एक तैसिल है जो की है ओर्चा ओर्चा सिटी को भी इस वर्ल्ड हैरिटेज साइट की टेंटरिव लिस है इसके एक वर्ल्ड हैरिटेज साइट को बराने में चलिए हम आगे बढ़ते हैं अगले कॉशन की तरफ एक तो चांबल नदी पर कौन सा बान निर्मिट है तो देखे चंबल नदी पर जो बान इस्तृत है वो यह रहे आपके तो यहां पर आप आपसन देख सकते हैं जो गांधी सागर है कौन सा बांध निर्मिट है सौरी तो जो बांध गांधी सागर है वो निर्मिट है यहां पर हम बात करें इंद्रा सागर और सरदा सरवर यह दोनों नवर्दा पर रिस्ते थे थैं अच्छा देखें यहां पर मैंने जो नवर्दा नदी को पढ़ा हुआ है एक lecture में इसके link मैंने description box में दे रखी है वहाँ पर और चंबल नदी की जो lecture पढ़ा हुआ है मैंने वहाँ पर भी वहाँ पर नदियों के साथ सथ मैंने सारी पढ़ियोजना भी आपको पढ़ा है तो अधी चंबल नदी की जो जवाहर सागर के लिए ठीक है गांधी सागर राना सागर और जवाहर सागर ठीक है तो यह गांधी सागर राना सागर और कोटा बांदे है जवाहर सागर ठीक है तो जो राना सागर है यह चित्तोडगर में है जवाहर सागर कोटा में है और जो गांधी सागर है मनसौर में ह तो ये तीनों आपको याद रखने चाहिए, ये तीनों सबसे जादे important परियोजना हैं जो की रंबल नदी पर अभी चल रही है यदि आप गरज इस ट्रिक को याद रखेंगे तो इससे बहुत आसानी से आप मना सकते हैं जो की मनसौर में है रासराना सागर या महराना प्रताप सागर बांध जो की महराना प्रताप कहां से संबन देते हैं आगे बढ़ते हैं एक सोटासिवा कॉशन निमनिस्थान में तामा कहां पर पाया जाता है तो इसका अंसर है मलाच खंड जियां दोस्तों मलाच खंड बाला घाट में हैं बाला घाट में ही सबसे बड़ी कदान है और आपको याद रखना होगा कि जो मलाच खंड है वो एसिय कि तामबे की सबसे बड़ी खंड है आपको ये याद रखना होगा बाला घाट के लावा नरसिंगपूर सागर हुसंगाबाद इन बागी के जिलों में भी जो तामबा है वो मुख्ली रूप से पाया जाता है अगले कॉशन के तरफ हम चलते हैं एक सुनवासिवा में किस संभाग में सबसे अधिक जिलों है तो काफी एक कॉम एक कॉशन जार है मद्पदिश में इंदर जले में चबलपूर जले में सबसे ज्यादा जिले पाय जाते है चलिए हम आगे वड़ते हैं इंक्यानवे कॉश्चन के दरब कि मद्धेपदेश में सरवदिक अनुसूच जाती की संख्या का पतिसाद वाला जिला कौन सा है तो मद्धेपदेश में सरवदिक अनुसूच जाती अब देखें दोस्तों एदि हम इस चीज को अच्छे से डिसकस करें यहाँ पर तो यहाँ पर जो आंसर दिया हुआ है वो आंसर बाह है जो की है उज्जेन और 2011 की जनगर्णा में भी यही बात निकल कर आती है कि मद्धेपदेश में जो सबसे अधिक जनसंख्या है वो SC की वो जैन में ही है ठीक है और एक और चीज आपको याद रखनी चाहिए दो तरह की कॉशन पूछे जाते हैं आपसे एक तो सबसे अधिक जनसंख्या कहां पर है और दूसरी चीज जनसंख्या का सबसे अधिक प्रतिसत कहां पर है यह दौनों चीज़ें आपसे पूछी जाते हैं तो इन दौनों चीज़ों में कन्फ्यूज नहीं होना है जरा हम इसे एक सेकंड में रिवाइस कर लेते हैं कि कहां कहा इस्तिती है देखें यह कॉशन चुकि 2005 में आया था तो यहां पर आंसर 2005 करनों सा रहा है लेकिन हम एक बार फैक्स को रिवाइस कर लेते हैं 2011 की जन करना के आदार पर तदी हम बात करें सबसे अधिक अनुसूचित जन जाती मतलब स्ट की हम बात कर रहे है पहले तो सबसे अधिक स्ट की जन संख्या जो है वो धार में है कहां पर है धार में जन संख्या जो है वो सबसे अधिक कहां पर है धार में सबसे अधिक वही हम बात करने हैं सबसे कम कहां पर है भिंड में ठीक है दोस्तों एक चीज पहले क्लियर करने है आपको कि ST जो जन संख्या है 2011 के जन करना है कि नुशार वो सबसे अधिक धार में हैं सबसे कम भिंड में एक चीज यह हो गई अब हम बात करते हैं कम कहाँ पा रहे सुरी कम जादा और कम हमने देख लिए संख्या अब हम बात करते हैं प्रतीसत की प्रतीसत एक अलग चीज है तो ST की हम बात कर रहे हैं 2011 की जन्रणा की आधार पर ही बात कर रहे है तो ST का जो प्रतीसत है वो अली राजपुर में सबसे ज़्यादा है अली राजपुर में ST का प्रतीसत सबसे ज़्यादा है और वही हम बात करें भिंडे की तो भिंडे में प्रतीसत सबसे काम है तो भिंड़ में जन संक्या भी सबसे काम है और प्रतीसत भी सबसे काम है लेकिन स्टी के हम बात करें तो अली राजपुर में प्रतीसत सबसे ज़्यादा है और धार में हम बात करें तो धार में जन संक्या सबसे ज़्यादा है स्टी की अब हम वहीं में SC की जनसंग क्या सबसे अधिक है और जाबुआ में SC की जो जनसंग क्या है वो सबसे कम है अंदौर में सबसे अधिक है और जाबुआ में सबसे कम है वह यह दिया हम प्रतिसत की बात करें ऐसी की तो उजयन में उजयन में सबसे कम है और यहां पर जाववा में सबसे सॉरी उजयन में सबसे अधिक प्रतीसा थे और जाववा में सबसे कम प्रतीसा थे तो आपको यह चीज़ आदक नहीं तो परसेंटेज की यहां पर बात चल रही थी आगे बढ़ते हम अपने अगले कौशन की दरब चेतरफल की द्रिस्टी से मद्यपदेश का देश में कौन सा इस्थान है तो चेतरफल की द्रिस्टी से मद्यपदेश का देश में दूसरा इस्थान है जिसके बाद राजस्थान के बाद राहस्थान देश का सबसे बड़ा राज्य है छेतरफल की जश्टी से आगे हम बढ़ते अपने अगले कॉशन की रहा है विभाजन के बाद मद्यपदेश राज्य की सीमा कितने जलों को टच करती है तो देखें काफी आसा कॉशन है और अब ऐसा कॉशन एक्जाम में आ भी नहीं सकता है फिर यह आपको याद रखना चाहिए कि पांच राज्यों से टच करती है पांच राज्य कौन कौन से हैं गुजरात उत्तरप्रदेश महराष्ट और चटीसगर ठीक है तो यहाँ पर और राज्यस्थान यह जो पांच राज्यों को मद्रप्रदेश की जो सीमा है वो टच करती है गुजरात में सबसे कम और उत्तरप्रदेश में सबसे ज़्यादा जो सीमा की मातरा है वो टच होती है आपको याद रखना है मद्ध पतेस में कौन सा बान नवदा नदी से संबन्नित नहीं है तो देखिए दोस्तों गांधी सागर जो है वो नहीं है क्यों कि इदिया मैंने आप वो ट्रिक बनाई थी गरए जो ट्रिक में गा जो था वो गांधी सागर के लिए था जोगी चंबल नदी पारिस्ते थे चलिए निमलेकित मेंसे कौन सा नाटक कालिदास ने नहीं लिखा है तो जो जान की हरण है ये कालिदास ने नहीं लिखा है इसके लावा माल विक्ना मित्र अविज्यान सकुंतलम और कुमार संभवाम ये तीनों ऐसे नाटक हैं अगले कौशन की तिरफ हम चलते हैं एक सचान बेको नंबर का कौशन है कि मद्देपदेश में सालाओं की लगबख संख्या कितनी है सभी तरह की सालाओं की संख्या है वो कितनी है तो इसका सही आंसर है एक लाग छे अजार और यहां क्ने हैं 2003 के पहले हैके तो ये कौशन उत्ले इंपॉर्ड़न नहीं रह जाता आपके लिए 2021 की साक्षरता दर कितनी है तो 2001 इसकी साक्षरता जाति हम बात खें तो मद्देश की साक्षरता जार रह रहा है वो 64.01 हो है ठीक है दोस्तों लेकिन यहां पर बात करें 2011 की जन्गर्णा पर क्योंकि कॉश्चन जो पूचा जाएगा वह आप से 2011 की जन्गर्णा पर पूचा जाएगा तो मद्यपदेश में 2011 की जन्गर्णा पर जो साक्षरता दर है वो 69.3% है याद है काफी important question है कि जो 2011 की जन्गर्णा की आदार पर मद्यपदेश में जो साक्षरता दर होगी वो 69.3% होगी वहीं पुरुष साक्षरता जो होगी वो 78.7% है और महिला साक्षरता जो है वो 58.2% है आपको याद रखने है ओवरॉल कितनी है 69.3% पुरुष की है 78.7% 78.7% महिलाओं की है 58.2% 55.2% और ये आखने है 2011 की जन्गर्णा की आदार पर आपको नूट कर लेने चाहिए काफी जाद अब आगे हम बात करते हैं मद्यप्रदेश में 36 गड़ के गठन के पस्चात कितने जिले थे तो देखे दोस्तों एदि आपको ये चीज पढ़नी है तो आप हमारे वीडियो को देख चाहिए अल्रेडि मैंने मद्यप्रदेश के गठन फर एक वीडियो बनाया हुआ और वहाँ पर काफी अट्रेक्टिव वे में आपको बताया है कि मद्यप्रदेश का गठन किस तरह से हुआ था तो एक नवंबर 2001 में जब नवीन मद्यप्रदेश बना था तो उस समय मद्यप्रदेश में बिभाजन के पहले 61 जिले थे ठीक है और बिभाजन इस तरह हुआ था हुआता है कि 16 जिले थे जो वो 36 गड़ को दिये गए तो 45 जिले थे वो मद्यप्रदेश में रह गए थे तो यह आपको कॉशन है खजराओ के मंदिर के बनाने वाले कौन से परिवार के राजा थे तो जो खजराओ का मंदिर बनाय गया था वो चंदेल वंस के राजाओं के द्वारा बनाय गया था जो की 1950 से 1050 के बीज बनाय गया था चलिए अगले कॉशन के हम बात करते है कॉशन नमर 2200 काफी important क कौशन है कि तापती नदी का उतकम कौन से जले से होता है तो इसका सही answer है साब बैतूल जियां दोस्तों तापती नदी का जो उधगाम है वो बैतूल जले से होता है इसकी कुल लंबाई 724 किलो मीटर है और यह खंबात की खाड़ी में जाकर गिरती है यह तापती नदी हम बात करें जो तापती नदी है वो नर्दा नदी के साथ ऐसी दूसी नदी है जो पूर से पस्चिम की दिसा में बहती है मां की सारी नदियां पूरी की तरह बह जाती है चलिए आगे बढ़ते हैं वीरेंद कुमार सक चेला के पस्चात मद्य पदेश के मुख्यमंतिरी कौन ब बात करें कैलाज जो सी जो 26 शेद उनीस सो सत्तर से सत्रा एक अठतर तक थे उसके बाद आये थे बीरेंद कुमार सक चेला आये थे जो की अठतर जनवरी उनीस सो अठतर से उनीस जनवरी असी तक रहे थे उसके अलावा सुंदललाल पटवा जो 20 जनवरी असी से लेके 17 फरवरी 80 तक रहे थे ये काफी छोटे कारे समय के तक के लिए रहे थे उसके लाबा राष्टपती सासन लगा रहा था अगले चार मेने मतलब 18-2-1980 से 8-6-1980 तक राष्टपती सासन था और राष्टपती सासन के बाद अरजुन सिंग जी बने थे मतलब देश के मुक्य मंतरी जो कि एक फुल फ्लेज और जिनों ने अपना पूरा कारेकाल पूरा किया था 18-1980 तक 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 आपके आज रखने चाहिए आगे हम बढ़ते अगले कॉशन की तरब कि निमलेकिन में से कौन सा नगर जिलामुक्याले नहीं है न थे बदेस में तो इसका आज़ा ए tarc जो है जिलामुक्याले नहीं है 2003 की हम बात करते 2003 के हम बात करते ह Count कि इसपाद विलाई कार खाने का उत्पादन कब सुरू हुआ था तो जो भिलाई इसपाद कार खाने में जो उत्पादन था वो 1956 में शुरू किया गया था और 1956 में हम सभी को बता है कि मद्व देश का गठन हुआ था और यह जो 1956 का गठन था यह भासा याधार पर किया गया था तो यह आपको याद रखने, 1956 के आसपार जितने भी राज्यों का गठन किया गया था ये सभी के सभी राज भासा याधर पर गठित किये गये थे चलिए अब हम बात कहते हैं मद्व देश में कौन से जिले में अफीम की बोई जाती है तो देखे आपको इसके लिए में एक ट्रिक दी थी अफीम और गांजा दो चीज़े है तो अफीम मा पर खतम होता है तो यहाँ पर आंसर है मनसौर और खंडवा में जो होता है वो गांजा होता है जो गांजा होता है वो मुक्य रूप से खंडवा में होता है और अफीम जो होता है वो मुक्रूप से मंसौर में होता है और ये दौनों फ़सल एक्जाम में पूची जाती है लास्ट एर भी पूची गई थी लास्ट एर इसका मतलब जब लास्ट टाइम 2018 में MPPS से एक एक्जाम हुए थे तब चलिए अगले हम बात करते कि गॉले राजी के स्थाफना किस ने की थी तो गॉले राजी की स्थाफना महादजी सिंधिया जी ने की ओर जी हैं दोस्तों जो सिंधिया परिवार है वही चला आ जो यहाँ पर आपसान है वो है चंदेरी, बनार्जी, मुरादाबादी और कांजी वरमती इसका सही आंसर है बाप जो किये मुरादाबादी चलिए आगे हम अगले कॉशन की तरह बढ़ते हैं अपने 2208 कॉशन की तरह कि निमले कितमें से कौन सी जन जाती है मद्यपदेश मे के उपर निमले कितमें से कौन सरदा सरोवर परियोजना के विरोध में थे तो इसका आंसर है ता मेधा पटकर जो थी वो सरदा सरोवर बांध परियोजना के विरोध में रही थी चलिए हम आगे बढ़ते हैं नेक्स कॉशन बिखरे मोती के रचेता कौन है तो बिखरे मोती कि रचेता स्री मतिसुबद्रकुमारी चोहान जी हैं वह हमारा अगलाee कॉशन है कि मध्य प्रथम मुख्य मंत्री कौन दे था एक आफी कॉमन सा कॉश्चन है पंडे रवी संका सुक्ळ थे उम्रति प्रथम् मुख्य मंत्री थे चले में आगे बरते हैं तो जो बुरा देव थे वो बैगा जनजाती के प्रमुख दे होता है मतलब बैग एक जन जाती कि लोग प्रमो कुरूप से बुरा देव को पूछते हैं अब वहीं आगे अगले कॉशन की तब चलते हैं लक्षिमिभाई कॉलेज ऑफ फिजिकल एजुकेशन कहां पर रिस्तेत हैं तो जैसे कि मैं आपको बता चुका हूँ कि जो जन जाती हैं ठीक है दोस्तों कंफ्यूज नहीं होना है दो तरह के कॉशन पूछे जाते हैं आपसे मैं एक बार फिर आपके रिवाइस करा दूँ एक कॉशन पूछा जाता है कि संख्या कहां पर सबसे जादा है और दूसरा पूछा जाता है प्रतिसस कहां पर सबसे जादा है तो जन जातियों की बात करें मतलब सेड्यूल ट्राइप की बात चल रही है तो 2011 की जन गरना यह जो कॉशन है 2004 के पहले जब भी जन गरना होई होगी जो कि 2001 मुई तो उस पर आधारेत है लेकिन चुक्कि 2020 में आपका पेपर हो रहा है और यह कॉशन यह ज़िए 2020 में पूछा जाएगा तो 2011 की जन करना के अधार पर हम बात करें जो जन जातियों की संख्या का परतिसस सबसे जादा है परतिसस सबसे ज़ादा है वो अलीराजपूर में है और जो संख्या सबसे ज़्याद है वो धार में है वहीं यदि संख्या सबसे कम है तो भिंड में और प्रतिसस सबसे कम है तो वो भी भिंड में आपको याद रखना चाहिए Next question की तरफ हम चलते हैं कि National Newsprint and Paper Mills कहां पारिषते थे तो National Newsprint और पेपर मिल जो है वो नेपानकर में इस्ते थे हैं देवास में करेंसी प्रिंटिंग है और सेक्योर्टी पेपर मिल जो है वो होसंगाबाद में है आगे बढ़ता हम अपने अगले question की रहा है कि उडिसा के तूफान ग्रस छेतर को किस जिले को मदपदेश ने गोद लिया है 2004 के पहले का ये एक incident है जिसमें उडिसा का एक जिला था जो तूफान की चपेट में बुरी तरह साया था तो उसको मदपदेश ने गोद लिया था और इसका आंसर है जाजपूर जियां दोस्तों जाजपूर जो है वो उडिसा से बुरी तरह तबाह हो गया था जो स्टेट केल है वो मलखंड है ठीक है और जो मचली की बात के तो महसर जो मदपदेश की राज्य मचली है तो आपको याद रखना चाहिए आगे हम बढ़ते हैं किस नदी का उदकम वैतूल में है तो अभी हमने डिसकस किया था कि जो तापती नदी का उदकम है वो वैतूल जिले में है और जो खंबात की खाड़ी में जाकर गर जाती है आगे बढ़ते हैं कालिदा सम्मान किस छेतर में दिया जाता है तो जो कालिदा सम्मान होता है वो कला के छेतर में दिया जाता है और कला में भी मुख्य रूप से सास्त्री संगीश, सास्त्री नित्य, रंग कर्म, आदी के छेतर में दिया जाता है और मद्य प्रदेश का ये काफी प्तिष्ठत सम्मान भी है मद्य प्रदेश में मैगनीज का सबसे बड़ा इस्तिरोत कहां पर रिस्तित है तो मद्य प्रदेश में मैगनीज का जो सबसे बड़ा इस्तिरोत है वो बाला घाट में है अगे हम बढ़ते हैं कि किस के उत्पादन में मद्य प्रदेश का इस्थान प्रथा में तेदी हम बात करें सुयवीन के उत्पादन में मद्य प्रदेश का इस्थान प्रथा में भलाई स्टील प्लांट जो था वो USA के सहयोग से किया गया था आगे बड़ते हम किस जिले में बगेली बासर नहीं बोली जाती है तो सतना जिले में बगेली बासर नहीं बोली जाती है ठीक है निमने में से कौन है जो मद्यपदेश के राजपाल कभी नहीं रहे तो इस कांसर है स्री गोविन नारायन सिंग है मद्यपदेश के राजपाल कभी नहीं रहे इसके लावब जो ये तीनों नामें मद्यपदेश के राजपाल रहे हैं आगे बढ़ते हम मद बदेश में अवंती किसे कहा जाता है तो मद बदेश में जैन को अवंती कहा जाता है यह जैन का एक प्राची नाम है चचाई जलपरपात किस जिले में है तो चचाई जलपरपात जो है वो रिवा जिले में है और चचाई जलप्रपात की जो ओचाई है वो 130 मीटर है और यह मदभदेश का सबसे उचा जलप्रपात है और यह बीहर नदी के द्वारा बनाया जाता है जो कि एक चंबल की सहायक नदी है तो इस तरह से इसको ऐसा भी माना जा सकता है कि चंबल नदी पर बनने वाला है आपको याद रखने चाहिए कि जो चचाई जलप्रपात है मदभदेश का सबसे उचा जलप्रपात है जिसके उचाई 130 मीटर है यह रीवा जिले में है जिसे बीहर नदी बनाती है और बीहर नदी जो है वो चंबल नदी की सहायक नदी है नेक्स्ट जिब्राल्टर ऑफ इ जाले के लिए प्रसिद्द्ध और में सबसे नाम है इंद्रा कला संगीत विस विध्याला और इसकी स्थाफनेना में हुई ती doubled मदभदेश में बनने वाला सबसे पहला विस विध्याला है जो की सागर जिले में स्थेत हैं साथ में आपको याद भी रखना होगा कि डाक्टर हेजिंग और विस विद्याले की जो स्थाफन होई थी वो 1946 में हुई थी मद्यपदेश के किस राश्च्य उध्यान को प्रोजेक्ट टाइगर में सबसे पहले सामिल किया गया था तो कानकेसली राश्च्य ध्यान को में में 1935 में उसकी स्थाफन योई थी और उनीसबेशिदेश गिक्ट में 1000 गया था न style प्रोजेक्ट टाइगर में विए हो जाए था दौन तिन आपको याद ने 30 आक्टीन दा बना था 1935 में से 1933 में अभ्यारंट के रूप में बना था हूँ 1955 में से नैस्नल पार्क राष्ट्य उद्यान का दर्जा प्राप्त हुआ था और 1974 में यहाँ पर प्रोजेक्ट टाइगर को लाए गया था तो यह तीनों साल आपको याल रखने चाहिए कुछ भी पूछा जा सकता है अची रेट में 29 वे कॉशन के हम बात करते हैं कि मद्यपदेश दिवस कब मनाया जाता है तो यह सभी को पता है 1 नवंबर को मद्यपदेश दिवस मनाया जाता है क्योंकि 1 नवंबर 1956 को मद्यपदेश का जो मद्यप्रदेश का गठन हुआ था और 1 नवंबर सन 2000 को मद्यप्रदेश का वरतमान रूप जो है उसका गठन हुआ था आगे बढ़ते हम अनुपूर जो अनुपूर है यह नाम चर्चा में क्यों रहता तो इसका अंसर है आम अनुपूर्देश में पर्थम बार चुने के परतिनीदी को बापस बुलाने के लिए चुना हुआ था और ऐसा जो था भारत की इतियास में एक ही बार हुआ है जो कि अनुपूर्द जिले में हुआ था ठीक है दोस्तों तो यहां पर हमार आज का वीडियो खतम होता है और बाकी के जो वीडियो से हैं आपको कल मिल लाएंगे जिसमें कल बाकी के सारे कॉशन को खतम कर देंगे और यह सारे कॉशन आपके एक्जाम के पहले काफ़ जादे इंपोर्टन्स रखते हैं थैंक यू